तो हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग मैं हूँ अंकोर स्वागत आपका मेरे और आपके अपने चैनल कॉमिक बुक है पर तो दोस्तों आज मैं फाइनली आप लोगों के लिए ड्रैगन वॉल मल्टिवर्स का लास्ट चेप्टर लेकर आ गया हूँ मैं आप लोगों को द्वार अपता देता हूँ कि मैं इस चैप्टर को लास्ट चैप्टर इसले कह रहा हूँ क्योंकि इसके आगे भी चैप्टर नहीं आये है जैसे ही इसके आगे कोई भी चैप्टर आएगा मैं आप लोगों पिले उसकी स्टोरी लेकर आ जाओंगा अभी Dragon Ball Multiverse की काफ़ी स्टोरी बाकी है और अब जब हमने Multiverse Tournament के सारे चैप्टिस को कवर कर लिया है इसके बाद हम एक एक करके Multiverse के अलग-अलग युनिवर्ज के स्टोरी को कवर करेंगे और दोस्तो मेरा विश्वास मानिए आप लोगों को इस स्टोरीज को सुनने में भी काफी मज़ा आने वाला है उसके इलावा भी चैनल पे काफी सारी फैन मांगा जाएंगी और काफी सारी थियोरी वीडियोज और बटी स्टोरीज भी तो चैनल को सब्स्राइब करना बिल्कुर मत भूलेगा अगर आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के आज शेयर करना बिल्कुर मत भूलेगा तो चली दोस्तों अब अपनी स्टोरी को शुरू करते हैं सन ब्रा बाबटी के कंट्रोल में आ गई है और यूनिवर्स 18 का गोहन ये देख के हिरान रजाता है यूनिवर्स 18 का गोहन भी वहीं पर आता है और उसे भी इस चीज़ पर विश्वास नहीं हो रहा होता यूनिवर्स 18 का गोहन बोलता है कि आखिर ये कैसे हो सकता है उसी इंसाने से लड़ाई करी है मुझे हमेशा डर लगता था कि अगर मैं कुछ गलत करूंगी तो लोग क्या सोचेंगे और मुझे ऐसे लोगों के लिए लड़ना पड़ता था जिन लोगों की मेरे नजर में कोई कीमत नहीं है पर अब मैं अजाद हो गई हूँ अब वो सार रणने कोशिश करो संब्रा बोलती है कि नहीं मैं ताकतवर हूँ और मैं उतनी ताकतवर हूँ जितनी में पहले कभी नहीं थी अब मैं अपने सूपर सेयन 2 की फॉर्म को भी कंटोल कर सकती हूँ और इस फॉर्म को तुम लोग के साथ लड़के टेस्ट करना ये मेरे लिए बहुत सदा मज़ितार होगा युनिवस 17 का गोहन बोलता है कि कि हमें सच में से लड़ना पड़ेगा युनिवस 17 का गोहन बोलता है कि ब्रा ने पहले भी कई बारी कंटोल खोया है उसके सयन बलट की वैसे वो पहले भी कई बारी लोगों के लिए खत्रा बन चुकी है पर और बोलती है कि जब तक मैं उनसे लड़ूंगी ये शील्ड अपर प्रोटेक्ट करती रहेगी युनिवस 18 का गोहन बोलता है कि ये तो बाबड़ी की बात मान रही है जब वेजिटा बाबड़ी के कंट्रोल में था तब उसने भी बाबड़ी की बात नहीं मानी थी युनिव युनिवस 18 का गोहन बोलता है कि पर अब उसकी अच्छाई को बाबड़ी ने हटा दिया है संब्रा बोलती है कि मैं तो बस एक गोहन से लड़ना चाहती थी पर यहां पर तो दो दो हैं लगता है मुझे बहुत मज़ा आने वाला है संब्रा एकदम से पावर अप करती है औ पहले भी test कर चुके हैं हम बिना बोले एक plan बना सकते हैं दोनों गोहन एक साथ बोलते हैं कि हम दोनों आगे बढ़ेंगे और एक साथ अटेक करेंगे युनिवस 18 का गोहन बोलता है कि मैं जाता हूं और बाबडी पाटेक करता हूँ उसकी शील्ड को मैं आराम से तोड़ उसकी शील्ड मुझे नहीं रोक पाईगी। उनिवर्स 18 का गोहन बोलता है कि मैं संब्रा पर अटक करता हूँ, मैं उसे पहले से जानता हूँ, तो मैं उसे समाल पाऊंगा। दोनों गोहन संब्रा पर अटक करने के लिए तयार होते हैं और जैसे ही वह आगे बढ़ने वाले होते हैं वैसे ही संब्रा युनिवर्स 18 के गोहन पर अटक कर देती है, युनिवर्स 18 के गोहन को कुछ समझी नहीं आता, दोनों गोहन का बनाया हुआ पूरा का पूरा प्लान संब्रा ने एक सेकिन में बरबात कर दिया, युनिवर्स 18 का गोहन एक दिन से जाके दिवार से रोक लेती है, गोहान संब्रा पर घूसे बरसा रहा होता है, पर संब्रा गोहान के सारे के सारे अटैक्स को बड़ अराम से रोक रही होती है, गोहान एक बहुत ही ताकत और पंच बनाता है, और उससे संब्रा पर अटैक करनी कोशिश करता है, पर जैसे ही उससे वो पंच करन संब्रा हट जाती है संब्रा को एक ओपनिंग मिल जाती है और वो गोहान के पेट में बहुत जोरदार घुसा मारती है इससे गोहान की जान निकल जाती है जिनिवर्स इक्षिन का गोहान दर्द से कर रहा रहा होता है और जमीन पर बैठा हुआ होता है संब्रा बोलती है कि त दोनों पूरी ताकत से लड़ो वरना तुम दोनों और जल्दी मारे जाओगे एकदम से संब्रा युनिवर्सिशन के गोहन को बहुत जोरदार किक मारती है तभी वहाँ पे दोनों पिकलो आ जाते हैं एक पिकलो स्पेशल बीम कैनन का इस्तमार करता है और उसे संब्रा पे श अदोनों पिकलो एक दूसरे को देखते हैं और समझ जाते हैं युने लगातार एक करना होगा अगर उन्हें संब्रा को हराना है तो दोनों ही पिकलो लगातार अप निरेक्शन से संब्रा की तरफ तरफ वो उसके पैर पकड़ लेता है सन्वरा बोलती है कि क्या तुम्हें सच में लगता है कि मैं ऐसे अटेक से भाग के जाओंगी संवरा सारे की सारे अटेक्स जहलने के लिए तेयार खड़ी होती है और जैसे ही अटेक्स की तरफ बढ़ रहे होते हैं वो अपने चारों तरफ ए और जैसे ही वो ये बोलती है वैसे ही एक special beam cannon उसकी shield को तोड़ देती है और उसके हाथ से टकरा जाती है संब्रा को विश्वासी नहीं हो रहा होता कि कोई special beam cannon से कैसे लग सकती है वो से attack से बचने कोशिश करती है और उसका एक हाथ कड़ जाता है ये special beam cannon पिकलो की नहीं होती ये special beam cannon होती है perfect cell की संब्रा बोलती है कि cell आखिर तुमने अपने असले रंग दिखाई दिये इस वक्त संब्रा का एक हाथ कटा हुआ होता है फिर भी वो हस रही होती है संब्रा अपने कटे हुए हाथ की तरफ बढ़ती है और एकदम से अपने हाथ से गलव उतार लेती है उसके गलवस के अंदर 3-4 senzu beans पड़े थे, वो एकदम से जाती है और उन senzu beans को खा लेती है जैसे ही वो उन सेंजू भी इसको खाती है वैसे ही वो पूरी तरीके से ठीक हो जाती है उसके सारे के सारे घाफ ठीक हो जाते है यहां तक कि उसका हाथ भी द्वारा उख जाता है संब्रा बोलती है कि यह तो बहुत बढ़िया है अगर मुझे तुम से लड़ने का मौका ना मिलता तो मुझे थोड़ी निराशा होती एग मिल से संब्रा पर्फेक्ट सेल के पीछे जाती है और उस पर अटेक करती है पर्फेक्ट सेल बहुत जाधा कतवर है पर संब्रा उससे भी जाधा कतवर है सेल बड़ी मुश्कित से संब्रा की अटैक से खुद को बचा रहा होता है संब्रा एक बहुती जोरतार गुज़त सेल को मारती है सेल बहुत जोरतार तरीकी से समीन से टकराता है संब्रा सेल को खतम करने ही वाली होती है वो एक बहुती बड़ा अटैक मना रही होती है और बोलती है कि इस अटैक के बाद खुद को रिजनरेट करने कोशिश करना पर तभी वो कुछ नोटिस करती है गोहन बाबडी तक पहुच किया होता है यह यूनिवर्स 18 का गोहन है जो संब्रा के अटैक के बाद दिवार से टकरा गया था वो एनिना के चारों तरफ भाग के गया और किसी तरके से बाबडी तक पहुच गया वो इस वक्त लड़ाई को खतम करने कोशिश कर रहा है ना कि लड़ाई को जीतने की संब्रा एकदम से ये देख लेती है और बाबडी को बचाने के लिए एकदम से बाबडी के पास भाग के जाती है संब्रा के हाथों में अभी भी वो ही एनरजी होती है जो उसने सैल को खतम करने के लिए बनाई थी वो जैसे ही गोहन के पास जाती है गोहन बाबडी पर अटैक करते करते उसी अनर्जी पर शूट कर देता है और जैसे ही वो उस अनर्जी पर शूट करता है एक बहुत ही बड़ा ब्लास्ट होता है ये ब्लास्ट इतना जादा खतरनाक था कि अरिना में जो भी लोग होते हैं वो मारे जाते हैं जहां तक कि हमारे वायर्स भी इस अटैक से बहुत जादा बूरी तरीकी से घायल हो जाते हैं। ये अटैक इतना जादा खतरनाक था कि पूरा का पूरा स्टेडियम तबहा हो जाता है। पर बाबेडी अभी भी सेफ है। संब्रा की बनाई हुई शील्ड इत्ती साहा ताकतवर थी कि वो इस पूरा की पूरा अटैक को जहिल जाती है। पर एरिना में अब कोई भी नहीं बचा है। जो भी लोग थे और जो भी लोग बाबेडी के गंट्रोल में थे वो सारे मारे जाते हैं। सुप्रीम का इस सोच रहे होते हैं कि सारे के सारे लोग मारे जा चुके हैं। अब मैं क्या करूँ। तब ही भू सुप्रीम का इसे बोलता है कि तुम तो पूरी दुनिया के सुप्रीम लीडर हो। मैं ये देखना चाहता हूँ कि इस चीज को ठीक करने के लिए तुम क्या कर सकते हो। युनिवर्स 16 का गोहन बहुत बूरी तरीके से घायल हो चुका होता है और दोनों पिकलो भी बहुत बूरी तरीके से घायल हो चुके होते हैं एक पिकलो बोलता है कि दोनों गोहान अपने पूरी ताकत का इस्तमाल कर चुके हैं और दूसरा पिकलो बोलता है कि हमें जल्दी से उनके पास जाना होगा और उन्हें एक-एक सेंजुबीन देना होगा संब्रा के हाथ में जो गलव था वो पूरी तरिके से तबहा हो जाता है और उसी के साथ उसके सेंजू भी इसे पर तबहा हो जाते हैं अगर अब संब्रा घायल होती है तो उसके पास कोई भी सेंजू भी नहीं है खुद को ठीक करने के लिए Sunbra एकदम से Gohan के पास जाती है वो बोलती है कि अगर तुम Rules के इसाब से नहीं लड़ोगे तो मैं भी Rules के इसाब से नहीं लड़ूँगी वो एकदम से Gohan पर अटेक करती है Gohan को लगता है कि वो उसे पंच बारने वाली है Gohan Sunbra के पंच से बचने के लिए अपना हाथ आगे कर देता है और Sunbra का पंच उसके हाथ से टकराता है पर Sunbra का प्लान को छोड़ था वो एकदम से Gohan को टेलिपोर्ट कर देती है और उसे एकदम से स्पेस में ले जाती है यूनिवर्स 18 के Gohan को एकदम से याद आता है जिस Sunbra ने ये टेकनिक पहले भी यूनिवर्स 19 के एक वोयर के साथ यूज़ करी हुई है Sunbra एकदम से Gohan को स्पेस में ले जाने के बाद वहाँ से गया बजाती है बाबड़ी इस वक अकेला होता है और एक दिम से सेल उस पर अटेक करने कोशिश करता है बाबड़ी बोलता है कि तुम मेरे कंट्रोल में हो तुम मेरी बात मानों सेल बाबड़ी की नहीं सुन रहा होता और बाबड़ी को मानने के लिए उसकी शील पर अटेक करता है पर जैसे ही वो उसकी shift तक पहुचता है, Sunbra वापस आती है Sunbra बोलती है कि Master लगता है मैं आपको एक भी सेकंड के लिए नहीं छोड़ सकती Sunbra सेर को एक बहुत सोरदार लात मारती है Sunbra सेर से बोलती है कि सरफ तुमारे पास और उन दोनों गहान के पास इत्ती ताकत है जाती है जो सके सर से आ रहे होती है वो बोलती है कि चिनता मत करो गोहान देखता है कि यह वह बहुत ही छोटा सेल जूनिर है जो उसके सर पर बैठा हुआ है वो से एल जूनियर बोलता है कि मैं यहाथ हुमारी मदद करने के लिए आया हूँ डैड ने मुझे माजीन बू को देखने के बाद बनाये था मैं टैलिपूर्ट कर सकता हूँ अपना सबसे ताकतवर पंच बना लो हम जल्दी यह नीनल तक बहुच जाएंगी गोहान बोलता है कि मैं समझ गया चलो यह शुरू करते हैं तब ही हम एरीना में दोनों पिकलो को देखते हैं एक पिकलो बोलता है कि मेरे युनिवर्स का गोहान एक दिम से गायब हो गया है यानि कि युनिवर्स 18 का गोहान और युनिवर्स 18 का पिकलो बोलता है कि मैं दूसरे गो पर तभी संब्रा का ध्यान गहीं जाता है वो देखती है कि यहां पर कई सारे छोटे सेल जूनियर्स हैं युनिवस इक्षिन का पिगलो एक दम से गोहान को एक सैंजन जूमिन देने वला होता है सेल संब्रा से लड़ रहा होता है और संब्रा बोलती है कि वह तुमने तो बह प्रिस्पेक्ट नहीं कर रही थी। गोहान को ये नहीं पता था कि वो किसे बंच मारने वाला है। उसे लग रहा था कि वो बाबडी पर टैक करने वाला है। गोहान सेल जुनियर से बोलता है कि बेफको कहीं के तुम्हें बाबडी को टै wow targeat करना चाहिए था। सेल जुनियर बोलता है कि तुम तो काफी समझदार हो। तब ही हम देखते हैं कि एक दूसरा सैल जूनियर बू के पास जाता है और बोलता है कि चलो उठो हमारी मदद करो हमें संब्रा को मारना है बू बोलता है कि पर वो तो हमारे साइड है ना सैल जूनियर बोलता है कि नहीं जल्दी से उठो और हमारी मदद करो बू एक दिन से ख शिल्ड को काट रहे होते हैं संब्रा एकन से बाबडी के पास जाती है और उसे शिल्ड के अंदर से निकाल लेती है संब्रा को कुछ समझ नहीं आ रहा होता वो बोलती है कि पर मुझे लगा था कि यूनिवस 19 के वारियर्स को सेल ने मार दिया है पर तभी सेल हसता है और हमार इसे बचके उस वारियर्स से बात करने के लिए किया था सेल बोलता है कि इस तरीके से कोई भी हमारे थोट्स नहीं सुन पाएगा मैं तुम से थोड़ी सी बात करना चाहता हूं सेल उस वारियर्स से बोलता है कि तुमारी बॉड़ी को नैनो मिशिन्स ठीक कर रही है तुमा मैं दूसरे वारियर्स का एरजी पैक ले सकती हूँ सैल बोलता है कि ठीक है पर ये सब कुछ छुपके करना वो वारियर्स बोलती है कि पर क्यों सैल बोलता है कि मैं बाबड़े के माइन कंडूल से भारा चुका हूँ अब ही मैं वही कर रहा हूँ जो बाबड़े बोल रहा है पर असल में मैं तुम्हाई तरफ हूँ ये लगता है सैल शुरुवाद से ही दोस्ट बनाने में लगा हूआ है दोनों पिकलो, दोनों गोहान, सैल, यूनिवर्स 19 के वोयर्स, बू और सारे सैल जूनियर्स ये सब अब संब्रा के खिलाफ हैं और बाबड़ी को मानने के लिए तयार खड़े हैं पर इस फाइट का क्या रिसल्ट रहेगा ये हमें पता चलने में काफी समय है और जैसे ही इसका अगला चप्टर आएगा, मैं आप लोगों के लिए लेका राजाऊंगा तो दोस्तों, आज की ये वीडियो ही पे खतम हो जाती है मुझे नीचे कमेंट करके बताएए कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो पे किसी भी तरीके से 2500 लाइक्स पहुचा दीजिए और मैं समझ जाऊंगा कि आपको अभी भी मल्टिवर्स की और वीडियो चाहिए और हम दूसरी मल्टिवर्स की स्टोडियों को शुरू कर देंगे आगे भी ऐसी ही वीडियो उस पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन दवाना बिल्कू मत भूजेगा ताकि आपको इस चैनल की सारे की सारी अपडेट्स मिलती रहें अपने दोस्कात वीडियो को शेयर भी जरू कीजिएगा मैं जल्दी आप लोगों से अपने चैनल पर एक सवाल पूछूँगा तो आप मुझे उसका जवाब जरू दीजिएगा मैं जल्दी मल्टिवर्स टुन्डमेंट से रिलेटेड एक क्यो एने करने वाला हूँ और उस पे मैं इंस्ट्रागाम से कोशन्स लूँगा